हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पूजा कश्यप। हमारे यूट्यूब चैनल Kuch Naya Sikhe With Pooja में आपका स्वागत करती हूं।
आज मैं आपके लिए लाई हूँ बरसात की सब्जी, kundru ki sabzi, जिसे हम सूखी चटपटी मसालेदार बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं kundru ki sabzi बनाना।
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए, जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए।
सबसे पहले हम कढ़ाई में 2 बड़ी चम्मच तेल डाल देते हैं। इस प्रकार से तेल को अब हम गर्म कर लेते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम गैस को कर देते हैं मीडियम और इसमें डाल देते हैं हाफ टेबल स्पून राई। राई को हम थोड़ा सा तड़का लेते हैं। अब इसमें डाल देते हैं हम हाफ टेबल स्पून जीरा। अब इस प्रकार से इसे मिक्स कर देते हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं 4 से 5 कली लहसुन की बारीक कटी हुई। लहसुन को हम थोड़ा सा तेल में भून लेते हैं, जिससे तेल में लहसुन का हल्का सा फ्लेवर आ जाए। अब हम डालने वाले हैं इसमें लंबी लंबी कटी हुई प्याज, जिसे हमने इस प्रकार से स्लाइस में काट लिया था। प्याज को हमें 1-2 मिनट तक ही फ्राई करना है, इसे गोल्डन ब्राउन होने तक नहीं पकाना है। इस प्रकार से इसे 1-2 मिनट तक हम फ्राई कर लेते हैं। प्याज हमारी हल्की फ्राई हो गई है। अब इसमें हम डाल देते हैं आधी चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर पहले डालने से सब्जियों में अच्छा कलर आ जाता है और इसका अच्छा फ्लेवर भी आ जाता है। अब इसमें हम डाल देते हैं एक मीडियम साइज का कच्चा आलू, जिसे हमने इस प्रकार से लंबा लंबा काट लिया था। अब इसके बाद डाल देते हैं इसमें हम kundru, जिसे हमने इस प्रकार से लंबा लंबा काट लिया था। और इन सारी चीजों को कर देते हैं अब हम मिक्स। मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक और नमक को हम कर देते हैं मिक्स।
नमक को सब्जी के साथ डालने से सब्जियां हमारी जल्दी पक जाएंगी। नमक को मिक्स करने के बाद अब हम सब्जियों को 5 मिनट तक ढककर पका लेते हैं और हमें सब्जी को बीच-बीच में चलाते रहना है, जिससे हमारी सब्जी जलेगी नहीं। अब हम सब्जी को फिर से चला लेते हैं। आप देख सकते हैं सब्जी हमारी हल्की हल्की पकना शुरू हो गई है। हमारे 5 मिनट हो गए हैं। अब हम ढक्कन को निकाल लेते हैं और अपनी सब्जी को देख लेते हैं। आप देख सकते हैं सब्जी हमारी काफी हद तक पक गई है। अब इसमें हम डालते हैं सूखे मसाले। सूखे मसाले में हम डालते हैं इसमें 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर और 2 छोटी चम्मच धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर। अब हम इन मसालों को कर देते हैं सब्जी में अच्छी तरह से मिक्स। मसाले हमारे सब्जी में अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। सब्जी को हमें 2 मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पर ढककर पकाना है। सब्जी को हमें लो मीडियम फ्लेम पर इसलिए पकाना है क्योंकि मसालों के साथ सब्जी बहुत जल्दी लग जाती है। अब इसे हम इस प्रकार से ढक देते हैं और बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे। हमारे 2 मिनट हो गए हैं। अब हम सब्जी को देख लेते हैं। सब्जी हमारी अच्छे से पक गई है, आप देख सकते हैं। अब इसे हम हाई फ्लेम पर 1 मिनट तक लगातार चलाते हुए पका लेते हैं। इस प्रकार से इसे लगातार चलाते हुए हम हाई फ्लेम पर कुक कर लेते हैं। हमारे 1 मिनट हो गए हैं और सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब गैस को कर देते हैं हम ऑफ और इसे निकाल लेते हैं। अब हम सब्जी को निकाल लेते हैं एक सर्विंग बाउल में। इस प्रकार से आप देख सकते हैं हमारी मसालेदार सूखी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। इस प्रकार से इसे हम निकाल लेते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.